आज हम पढ़ाएंगे Class 6, पसंत, बुक से, लेशन 13, मैं सबसे छोटी हूँ हिंदी में हम पढ़ा रहे हैं 13 लेशन, मैं सबसे छोटी हूँ देखें, यह सुमित्रा नंदन पंत की लिखी हुई कविता है ठीक है, इन्होंने बहुत अच्छी ची कविताओं को लिखा है सुमित्रा नंदन पंत के बारे में हम थोड़ास बता जेते हैं आपको सुमित्रा नंदन पंत का जन्म उत्तरांचल के अल्मोडा जिले में हुआ था इनके पिता का नाम गंगादत और माता का नाम शरस्वती था वे बच्पन से ही कविता लिखने लगे और एक समवेदन सिल ब्यक्ति तथा प्रकृति प्रेमी कभी थे वे एक समवेदन सिल ब्यक्ति और प्रकृति प्रेमी थे इन्हें प्रकृति का सुकुमार कभी भी कहा जाता है इनका निदन सन 1977 इसवी में हुगा इनकी रचनाएं वीडा, क्रंथी, पल्लो, युगांत, युगवाडी, ग्राम्या, युगांतर आदी हैं अब देखिए इसमें कविता के भी से में इनों में क्या कहा है कविता के भी से में बच्चों का अपना बच्पन इतना अधिक प्रिय होता है कि वह सुन्दर ढंग से सुर्य का निराला ने इसे वर्णन किया है मा का प्यार और उनके आचल की छाओ बच्चा छोड़ना ही नहीं चाहता मा के आचल की छाओ और उनका प्यार किस तरह उसका वर्णन किया गया है उसको देखिए पहले हूं कविता पढ़ते हैं मैं सबसे छोटी हूं तेरे गोधी में सोँ कविता हैं मैं सबसे छोटी हूं तेरी गोधी में सोँ तेरा आचल पकड़ पकड़ करूं सदा मात तेरे साथ फिरूं सदा मात तेरे साथ कभी न छोड़ूं तेरा बड़ा बना कर पहले हमको तु पीछे छलती है मात हाथ पकड़ फिर सदा हमारे साथ नहीं फिरती दिन रात अपने करसे खिरा धुला मुख धूल पोच सचित कर गात थमा खिलोंने नहीं सुलाती हमें सुखत परियों की बात ऐसी बड़ी न हूँ मैं तेरा स्ने न खूँ मैं तेरे आचल की छाया में छिपी रहो निस्प्री निर्भय कहूं दिखा दे चंद्रो दे यह सुमित्रा नंदन पंद की कविता है तो पहले हम संदर पढ़ते हैं इसके इसमें प्रस्तत पद्यास हमारी पाठ पुस्तर बसंत की मैं सबसे छोटी हूँ नामक पाठ से लिया गया हूँ इसके कवी सुमित्रा नंद पंद जी है इसमें मा के बेटी मा के प्यार और सना इसने के लिए हमेशा ललाइत रहती है बच्चे कैसे अपने मा के आचल को हमेशा याद करते रहते हैं और वस चाहते हैं कि मैं कभी बड़ी ही नहूँ देकि सबदार्थ है अंचल मिस आचल शदा मिस हमेशा चलना मिस कपटकरना गात मिस गाना शदा मिस हमेशा कर मिस हाथ, सजित मिस सजा कर, गात मिस सरीर, शुखत मिस सुख देने वाली इस पंक्ती में बच्ची छोटे छोटी रहकर हमेशा मा के साथ चलना चाहती है कहती है मा मैं सबसे छोटी हूँ बेटी कहती है कि मा मैं सबसे छोटी ही रहना चाहती हूँ तेरी गोदी में ही हमेशा सोना चाहती हूँ मैं तुमसे कभी दूर नहीं रहना चाहती, मैं तेरा हाथ नहीं छोड़ना चाहती, बड़ा बना कर पहले हमको, तू पीछे चलती है माद, तूने क्या किया, माँ पहले तो तुमने हमें बड़ा बना दिया, फिर तुम हमारे साथ चल करती हो, बड़ा होने के बाद दिन रात अब जब हम बड़े हो गए तो तुम हमें परियों की बाते भी नहीं सुनाती हो और हमें खिलोने देकर फुसला देती हूँ हस ऐसी बड़ी नहीं होँ मैं तेरा स्ने नखोँ मैं मा मैं ऐसी बड़ी नहीं होना चाहती जिससे तुमारे प्यार से मैं वन्चित रह जाऊँ तेरे आचल की छाया में छिपी रहूं निस्प्री निर्भय मैं तेरे आचल में हमेशा रहना चाहती हूँ तुम्हारे बिना मैं नहीं रहना चाहती मा मुझे निकलता हुआ चान दिखा दो हेमा मुझे निकलता हुआ गोद में अपने लेकर और निकलता हुआ मुझे चान दिखा दो हेमा मुझे तुम अपनी गोद में लेकर मुझे निकलता हुआ चांद दिखा दो इसमें कहती हैं कि तेरे आचल इसका देखे तेरे आचल की छाया में छीपी रहोन निस्प्री निर्भय कहों दिखा दे चंद्रोद है हेमा मैं छोटी रहकर तुमारे आचल मैं बिना कुछ चाहे छीपी रहना चाती हूँ और तुम से बिना डर के कह सको कि हेमा मुझे निकलता हुआ चंद्रोद है दिखा दीजिए या चान दिखा दीजिए ठीक है अब हम यह पढ़ते हैं कविता में सबसे छोटे होने की कल्पना क्यों की गई है प्रशुपतर है कविता में सबसे छोटे होने की कल्पना क्यों की गई है उत्तर कविता में सबसे छोटे होने की कल्पना इसले की गई है ताक मैं क्यों कहा गया है क्या तुम भी ऐसे छोटे बने रहना चाहते हो उत्तर कविता में बड़ी होने बड़ी ऐसी बड़ी नहूं मैं इसलिए कहा गया है कि बड़ा होने पर मा बच्चे को खिला पिला कर खिलोने दे कर बहला लेती है परियों की कहानी भी नहीं सुनाती हम भी हमेशा छोटे रहना चाहते हैं क्योंकि मा का प्यार पाना चाहते हैं आसे इस पस्ट करिए हाथ पकड़ फिर सदा हमारे साथ नहीं फिरती दिन रात उत्तर है आसे देखें बच्ची मा से कहती है कि हे मा बड़ा होने पर तुम हमें नहला धुला कर खिलोने देकर अपने साथ खिलाने के लिए छोड़ देती हो अपने आप खेलने के लिए छोड़ देती हो इस प्रकार तुम हर समय हमारे साथ नहीं रती, साथ नहीं घुनती फिरती हो चोथा है अपने छुटपन में बच्चे अपनी मास के करीब होते हुए भी इस कविता के नजदीक की कौन सी स्थितियां बताई गई हैं इस कविता में बच्चे का मा की गोद में सोना, मा के साथ घूमना मा के द्वारा बच्चे को नहालाना धुलाना और खिलाना पिलाना परियों की कहानी सुनाना बच्चे को प्यार करना और उनके आचल में छिपे रहना नज़दी की इस्तितियां बताई गई है कविता के आगे तुम्हारी माँ तुम्हारी माँ तुम लोगों के लिए क्या क्या करना चाहती है उत्तर कविता हमें सबसे पहले हमारी मां हमारे हर दुख सुक का ध्यान रखती है वह हमें प्यार से सुलाती है और हमारे साथ गुमती फिरती है वह हमें अपने हाथ से नहलाती धुलाती और खाना खिलाती है मां हमें परियों की कहानी भी सुनाती है दूसरा है यह क्यों कहा गया है कि बड़ा बना कर मा बच्चे को छलती है बड़ा बना कर मा बच्चों को छलती है यह इसलिए कहा गया है क्योंकि बच्चों को बड़ा हो जाने पर मा उसे खिलोना आदी दे कर बठा देती है बच्चा बच्चपन की कहानियों को नहीं सुनाती, बच्चपन की कहानियों को बच्चों को वो मा नहीं सुनाती बड़ा होने पर मा बच्चे के साथ घुमना फिरना बंद कर देती हैं तथा अपने कामों में लगी रहती है तीसरा है कोशन उन क्रियाओं को गिनाओं जो कविता में मा अपनी बेटी बच्ची या बच्चे के लिए करती है उत्तर मा अपनी छोटी बच्ची या बच्चे को खाना खिलाना नहलाना धुलाना सज्जित करना तथा खिलाओने आदि दे कर कारे करती है अनुमान और कल्पना इस कविता के अंत में कभी मां से चंदरोदय दिखाने की बात क्यों कर रहा है मां के उदित होने, चांद के उदित होने की कल्पना करो और उन्हें कच्छा हैं बताओ कभी मां से चंदरोदय दिखाने की बात इसलिए करता है क्योंकि चंदरोदय द्रिश्य बहुत ही सुन्दर होता है बच्चे चांद को प्यार से चंदा मामा कहते हैं जिनका संबंद मा से भी है मा इसने और स्पर्स से इन्हें बहलाने बहाने बनाती है इसने और स्पर्स से इनके लिए बहाने बनाती है दूसरा है कविता में पढ़ने के बाद बच्ची एक बच्ची और उनकी मा काचित्र तुम्हारे मन में उभरता है बच्ची और क्या कहानी कही होगी क्या-क्या कहानी होगी कल्पना के विशे में कहानी बताओ कल्पना करके कहानी बताओ एक बच्ची सुबह सुबह सो कर उठती है और मा से को आवाज लगाती है कि मा मैं उठ गई हूँ मा मुझे नास्ता दो मा रशोई से निकाल कर आती है और बोलती है कोई पहले ब्रस करो नहाथ हो लो तब तक नास्ता तयार करती हूँ मुह हाथ दोकर वह नास्ता करने के लिए आती है और स्कूल नहीं जाना है तुमें ऐसा बोलती है फिर उस दिन मां आज मैं सारा दिन आपके साथ रहना चाहती हूँ स्कूल नहीं जाना चाहती हूँ स्कूल नहीं जाओंगी, नहीं, स्कूल छुट्टी नहीं करनी है, तुम स्कूल जाओ, दोपहर को आना वापस, तब मैं तुमें खाना खिलाओंगी, शाम को घूमने ले चलोंगी, बच्ची घूमने के लिए चली जाती है, बच्ची स्कूल चली जाती है और दोपहर में वा और बच्चे को जूला जूलाती हैं, इस प्रकार कहानी भी सुनाती हैं और प्यार से उसे सुला देती हैं, तीसरा क्वेशन है, मा अपना एक दिन उसके साथ कैसे गुजारती हैं, कुछ मौकों पर उसे दिन चर्या बदल जाया करती है, महमान के आने पर, बीमार पढ़ जान सोचो और लिखो, मा अपना सारा दिन घर के कामों में, घर की देखभाल करने में गुजारती हैं, कुछ खास मौके पर दिन चर्या में बदलावा जाते हैं, महमान के आने पर, किसी महमान के आने पर अलग बढ़ियां खाना बनाती ही रती हैं, और प्रत दिन कुछ कामों की की देख्भाल करनी पड़ती है घर में किसी के बिमार पड़ जाने पर वह मा बिमार की देख्भाल जादा करती है भली भात ही उसकी दिन शर्या में कोई फर्क में पड़ता है वह डेली की तरह ही उन्हें दवा उन्हें खाना खिलाना रोग्यों की सिवा भी बराबर करती हैं तहोार के आने volont trophy दिन यह नए पकवानों को बनाती हैं और घरों में साखशफाई भी करती है इस दिन घर में आने जाने वालों का स्वागत भी करती है और भोजन का प्रबंद भी करती है भासा की बात देखिए भासा की बात नीचे लिखे गए सब्दों उनमें क्या फर्क है अंतर बताओ प्रेम ग्रह इसने इसने में सुता है प्रेम सांती सननाटा भूल, राक, ग्रह, ग्री, निधन, निर्धन, समान, समान अब देखें उत्तर है, इसने, बच्चे के प्रती प्रेम प्रेम, किसी के प्रती प्रेम का सभाविक प्रेम बाग क्यों बतलना, छोटे से, बच्चे को सभी छोटे बड़े प्यार करते हैं, सने करते हैं हम एक दूसरे से प्रेम की भावना चाहिए, प्रेम करना चाहिए, अब सांती में देखिए, मन की सांती, स्थिर्ता, अर्थ है स्थिर्ता, भगवान के भजन में हमें मन, के भजन से हमें सांती, और मन में सांती मिलती, सन्नाटा, निर्जनता, इस सड़क पर तो सन्नाटा ही भूल, धूल, सूखी में मुटी, तेज हवा चलने से धूल उड़ने लगी, राक, जले हुए प्रदार्थ काउशेश, भीशन आग से घर जलकर राक हो गया, ग्रह नचत्र, शौर मंडल में नौग रह हैं, ग्रिह, घर, तुम्हें अपना घर का कारे पुरा करना चाहिए, निधन, आदर्णी व्यक्तिक की मौद, गांधी जी के निधन से राष्टपती, राष्ट में सोक फैल गया, निर्धन गरीब, भगवान ही निर्धनों की साहता करता है, समान, सद्रिश एक समान, राम और स्यान की लंबाई एक समान है, सामान, वस्तुएं, मेज पर बहुत सा सामान रखा है, इस प्रकार हम पढ़ेंगे, कविता में यूग मजोड़े बनाना है, दिन रात जैसे, उसी तरह उत्तर में है, आना जाना, सुख दुख, हानी लाव, अपने पर आए, और इसे पुरा कर लिजे, थेंक्यू क्लास, कर दो, वस्तून सामान síndale, तरह थो हम Aa जहा है,